जय श्री कृष्णा दोस्तों, हमारे b s Sharma bhardwaj चैनल में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम आपको सावन के महीने की जानकारी दे रहे हैं कि सावन के महीने में गर्भ धारण करें या नहीं करें, संतान प्राप्ति के लिए, पुत्र प्राप्ति के लिए प्रयत्न करें, पति पत्नी संबंध बनाए या नहीं बनाए, तो ये सारी जानकारी दे रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो आप इस बात का ध्यान रखें कि सावन का महीना जो है सबसे पवित्र महीना होता है। सावन के महीने में जो भी उपाय किए जाते हैं भगवान शिव जी की कृपा से पूर्ण फल प्राप्त होता है। दोस्तों, वैसे तो प्रत्येक महीना भगवान को ही प्रिय है, भगवान के बनाए हुए सभी महीने हैं, हर महीने में किसी न किसी देवता की पूजा होती है, परंतु जैसे सावन का महीना, कार्तिक का महीना, माघ का महीना ये अति श्रेष्ठ होते हैं। जैसे सावन के महीने में आप जो है अगर व्रत रखते हैं तो इस बातों का, कुछ बातों का ध्यान रखें, आप गर्भधारण नहीं कर सकते और जो कौन है जो गर्भधारण कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो इस बात का ध्यान रखें कि जिन्होंने सोमवार का व्रत रखा है या गुरुवार का व्रत रखते हैं, सोमवार का रखते हैं, उस दिन जो है गर्भ धारण नहीं कर सकते, संबंध नहीं बना सकते, क्योंकि जब व्रत रखा जाता है तो ब्रह्मचर्य का पालन किया जाता है। या जिन्होंने चतुर्मास का नियम ले रखा है, चतुर्मास के नियम वाले संबंध नहीं बना सकते। और दोस्तों, जिन्होंने जो है सावन के महीने में शिव जी के अभिषेक का नियम ले रखा है कि पूरे महीने हम शिव जी का अभिषेक करेंगे, जिन्होंने संकल्प ले लिया है वो गर्भ धारण नहीं कर सकते, वो पति पत्नी ब्रह्मचर्य का पालन करें। परंतु जिस दिन व्रत नहीं है उस दिन गर्भ धारण कर सकते हैं। और शिवरात्रि के दिन जो है कोई भी गर्भधारण नहीं कर सकता, चाहे व्रत रखा है या नहीं रखा, शिवरात्रि को उनको नियम का पालन करना ही होगा। तो दोस्तों, शिवरात्रि, अमावस्या, पूर्णमासी, इन पर कोई भी गर्भ धारण नहीं करें। और जिन्होंने सोमवार का व्रत नहीं रखा है वो गर्भ धारण कर सकते हैं। जिन्होंने सोमवार का व्रत रखा है वो गर्भ धारण ना करें, और जिन्होंने रख, जिन्होंने रखा है वो ना करें, और जिन्होंने जो है भगवान शिव जी के नियम ले रखे हैं वो गर्भधारण ना करें। जिन्होंने व्रत नहीं रखा वो कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब जरूर करें। आगे की वीडियो में जानकारी के साथ मिलते हैं। आप सभी को जय श्री कृष्ण।